दोस्तों, ये है एक और robot vacuum cleaner. आपने इस प्रकार का क्लीनर पहले भी देखा होगा। इसमें ऐसा है कि एक बार ये जो क्लीनर है आपका घर या फिर ऑफिस को क्लीन करता है, उसके बाद में इसमें जो कंपार्टमेंट है जहाँ पर डस्ट कलेक्ट होता है उसे आपको क्लीन करना पड़ता है हर एक रन के बाद। लेकिन ये जो रोबोट है इसमें आपको वैसा करने की ज़रूरत नहीं है तकरीबन थर्टी डेज़ तक। मतलब ये कि थर्टी डेज़ तक ये ऑटोमेटिकली काम करता रहेगा। वो इसलिए पॉसिबल है क्योंकि ये clean base automatic dust disposal system के साथ में आता है। ये बेसिकली चार्जिंग स्टेशन भी है और ये जो भाग आप देख रहे हैं यहाँ पर जो डस्ट है वो कलेक्ट होता है। तो इस रोबोट के अंदर जो छोटा सा डस्ट कंपार्टमेंट है उसमें जो भी डस्ट है वो यहाँ पर ट्रांसफ़र हो जाता है ऑटोमेटिकली। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट है। इसका नाम है iRobot Roomba i7 plus। देखते रहिए। ये है iRobot Roomba i7 plus। चलिए मैं फटाफट इसकी unboxing कर लेता हूँ। ये लीजिए, बॉक्स को मैंने खोल दिया है और जो प्रोडक्ट है इसे इस प्रकार से पैक किया हुआ है। ये है गेटिंग स्टार्टेड गाइड और इस बॉक्स के अंदर बहुत सारे एक्सेसरीज हैं। ये है dustbin bag, filter, power cord, ये है ब्रश और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। ये है virtual wall. इसे आप दो तरीके से यूज़ कर सकते हैं, एक तो इस प्रकार से और दूसरा इस प्रकार से। और ये जो virtual wall है इसे यूज़ करने के लिए आपको बैटरीज की ज़रूरत पड़ेगी जो कि बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। इस एरिया में यह है डस्टबिन जहां पर गार्बेज कलेक्ट होता है और चार्जिंग स्टेशन, लेकिन इसे निकालने के लिए मुझे ये जो बॉक्स है इसे बाहर निकालना पड़ेगा। इसकी unboxing मैं बाद में करता हूँ। ये देखिए, इस प्रकार का है ये charging station as well as collection box. अब ये जो यूनिट है ये काफ़ी बड़ा है और फाइनली ये जो बॉक्स है इसे भी मैं खोल देता हूँ। इसके अंदर है robot vacuum cleaner. ये लीजिए, ये है iRobot Roomba। मैंने हाल ही में इस प्रकार के robot vacuum cleaner का वीडियो बनाया था। इसकी जो क्वालिटी है देखते ही आप समझ जाएंगे कि एकदम प्रीमियम लेवल की है। नीचे तीन व्हील्स दिया हुआ है, दो और ये तीन, और ये क्लीनिंग रोलर्स है, ये है क्लीनिंग ब्रश। और ये जो एरिया है यहाँ से जो डस्ट है ये ऑटोमेटिकली डिस्पोज होता है जो मेन डस्टबिन है उसमें। ऊपर से ये इस प्रकार का दिखता है। यहाँ पर टच सेंसिटिव बटन्स दिया हुआ है। इस बॉक्स के अंदर ये है यूज़र मैनुअल बुकलेट और ये है वारंटी बुकलेट। ये जो डस्ट डिस्पोजल यूनिट है ये चार्जिंग स्टेशन के साथ में भी आता है। यहाँ पर चार्जिंग पॉइंट्स है। इस बिन में डस्ट कलेक्ट होता है और कुछ दिनों के बाद अगर आपको डस्ट रिमूव करना है तो इस प्रकार से जो ढक्कन है ये खुल जाता है और इसके अंदर ये डस्टबिन बैग है जिसे आपको सिर्फ निकाल कर फेंकना है। तो इन जनरल ये जो डस्टबिन है वैसे ही काफ़ी क्लीन रहता है क्योंकि इसमें ये बैग दिया हुआ है और ये काफ़ी आसानी से निकल जाता है और इसे आप डिस्पोज ऑफ कर सकते हैं। और एक और बैग को इस प्रकार से काफ़ी इजी है, ये देखिए इस प्रकार से इसे फिर से सेट कर सकते हैं। इसे क्लीन करना बहुत ही आसान है और वैसे भी आपको ज़्यादा मेंटेनेंस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पर ऑटोमेटिक डर्ट डिस्पोजल एरिया है जहाँ से ये जो छोटा सा बिन कंटेनर है इसमें जो डस्ट कलेक्ट होता है वो जो बड़ा बिन है उसमें ट्रांसफ़र हो जाता है। लेकिन अगर आपको इसे क्लीन करना है तो यहाँ पे इसे आप प्रेस कर सकते हैं इस प्रकार से और ये इस प्रकार से निकल जाता है। और यहाँ पर ये देखिए, यहाँ से आप इसमें अगर कोई डस्ट फंसा होगा उसे आप निकाल सकते हैं। और ये जो कंटेनर है यहाँ पर फ़िल्टर दिया हुआ है, तो अगर आपको फ़िल्टर को रिप्लेस करना है यहाँ से आप कर सकते हैं। तो इसे मैं यहाँ पर फिर से कनेक्ट कर लेता हूँ। और ये जो रोलर है, अगर आपको इसे क्लीन करना है, क्योंकि हो सकता है कि इसमें ह्यूमन हेयर या फिर थ्रेड फंस जाए तो उसे आपको निकालना पड़ेगा। उसके लिए ये देखिए, ये इस प्रकार से निकल जाता है। आप ये जो रोलर है इसे निकाल सकते हैं और इजीली जो हेयर है या फिर जो थ्रेड है उसे निकाल सकते हैं। ये है vacuum cleaner का चार्जिंग पॉइंट्स। तो यहाँ पर मैंने जो चार्जिंग स्टेशन है इसे पावर कॉर्ड के साथ में कनेक्ट कर दिया है और ये जो robot vacuum cleaner है इसे मैं चार्जिंग पॉइंट के ऊपर कनेक्ट करता हूँ मैनुअली। तो इसके लिए आपको बेसिकली ये जो रोबोट है इसे यहाँ पर इस प्रकार से लेके जाना है। जब यहाँ पर आपको ये लाइट दिख जाएगा, मतलब कि जो चार्जिंग पॉइंट्स है ये कनेक्ट हो गया है, इसे आपको इस प्रकार से एक बार करना है। मैं यहाँ पर एक टेम्प्रेरी जॉब को रन करता हूँ। इस प्रकार का नोटिफिकेशन आपको मिलने वाला है। और ये देखिए जो रोबोट है ये बाहर आ चुका है और मैंने जो जॉब है उसे पॉज कर दिया है। और अब मैं यहाँ पर सेंड बटन दबाता हूँ, सेंड होम। ये बेसिकली करने क्या वाला है कि ये जो रोबोट है इसे फिर से जो चार्जिंग स्टेशन है वहाँ पर ऑटोमेटिकली लेके जाने वाला है। देख सकते हैं कि किस प्रकार से जो रोबोट है ये फिर से जो चार्जिंग स्टेशन है वहाँ पर जा रहा है और वहाँ पर जाके डॉक हो जाएगा, अपने आप को चार्ज भी कर लेगा। ये देखिए यहाँ पर जैसे ही आपको ये लाइट दिख जाएगा, मतलब कि जो डॉकिंग है ये प्रॉपर तरीके से हो चुका है और अब जो vacuum cleaner है ये चार्ज भी हो रहा है। एक बार ये जो vacuum cleaner है इसने अपना काम कर दिया है, उसके बाद में आप इसमें जो डस्ट कलेक्ट हुआ है उसे आप यहाँ पर ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो वो जो प्रोसेस है मैं शुरू करता हूँ एप्लीकेशन के ज़रिए। एम्प्टी बिन करके ऑप्शन दिया हुआ है, इसे मैं प्रेस करता हूँ और ध्यान से सुनिए क्या होता है।
आपने सुना बहुत ही पावरफुल सक्शन हुआ है और बेसिकली जो डस्ट इस Roomba में था उसे यहाँ पर ट्रांसफ़र कर दिया है। इसका मतलब ये है कि आपको बार बार robot Roomba को क्लीन करने की ज़रूरत नहीं है। चलिए अब मैं एक नया जॉब रन करता हूँ। बेसिकली जो रूम है इसे क्लीन करने के लिए देखिए इस प्रकार से बाहर आ जाता है और ये ऑटोमेटिकली हर एक कोने में जाने वाला है, एज टू एज। और क्योंकि इसे मैं पहली बार रन कर रहा हूँ तो ये जो रूम है इसे मैप भी करने वाला है। ये देखिए किस प्रकार से ये हर एक कोने में जाने वाला है और जो मैप है वो मुझे एप्लीकेशन में मिल जाएगा। तो फर्स्ट टाइम जब भी आप इसे रन करेंगे ये आपका जो रूम है हर एक कोने में जाने वाला है और वहाँ से ये मैप भी क्रिएट करने वाला है, ताकि अगली बार आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपको किस रूम को क्लीन करना है या फिर अगर आपको सारा का सारा रूम क्लीन करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। तो ये देखिए ये सोफे के नीचे से भी जा रहा है, आसानी से जाएगा क्योंकि जो सोफे का हाइट है इस Roomba मशीन जो है इससे थोड़ा सा बड़ा है। ये है iRobot का एप्लीकेशन जो कि मैंने स्मार्टफोन पर इंस्टॉल किया हुआ है और यहाँ से भी आप ये जो Roomba रोबोट है इसे कंट्रोल कर सकते हैं। हिस्ट्री ये देखिए, और इसने मैप भी क्रिएट किया हुआ है। तो इस प्रकार का है ये मैप। अगर मैं चाहूँ तो इसे मैं एडिट कर सकता हूँ, उसके लिए यहाँ पर ऑप्शंस दिया हुआ है। रूम को भी मैं डिवाइड कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं एक डिवाइडर ऐड कर सकता हूँ, सेव, ये देखिए। और मुझे डिफाइन करना है जो भी डिवाइडर्स मैं यूज़ कर रहा हूँ, बेसिकली रूम्स क्रिएट कर रहा हूँ। तो यहाँ पर मैंने तीन रूम क्रिएट कर लिया है, लिविंग रूम है, one room and this is two room. तो इस प्रकार से आप एडजस्टमेंट्स कर सकते हैं और यहाँ से ही आप जो क्लीनिंग प्रोसेस है उसे शुरू कर सकते हैं। और यहाँ पर सेटिंग के ऑप्शंस हैं, जो साउंड इफेक्ट्स हैं उसे आप सेट कर सकते हैं। अगर कोई अपडेट आएगा तो यहाँ से ही वो आप कर पाएंगे। और जो डॉकिंग स्टेशन है, चार्जिंग स्टेशन, वो कैसा होना चाहिए यहाँ पर आप उसे भी सेट कर सकते हैं। ये एक premium three stage cleaning system है जो कि dual multi surface rubber brushes के साथ में आता है, टेन एक्स सक्शन के साथ में। बहुत ही बढ़िया तरीके से फ्लोर को क्लीन कर सकता है। इसका जो वैक्यूम है ये काफ़ी पावरफुल है। ये ऑटोमेटिकली लर्न करता है, मैप्स को क्रिएट करता है और आप डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सा रूम को आपको क्लीन करना है और कब क्लीन करना है। इसमें पावर लिफ्टिंग सक्शन का उपयोग किया गया है जो डस्ट को बहुत ही बढ़िया तरीके से वैक्यूम कर लेता है। Ten x the air power. और patented I adapt three point zero navigation system जो है, जो कि वी स्लैम टेक्नोलॉजी का उपयोग कर रहा है, ये सराउंडिंग को बहुत ही बढ़िया तरीके से मैप कर सकता है और एफिशिएंटली क्लीनिंग भी कर सकता है। ये रोबोट इतना स्मार्ट है कि इसे पता है कि कौन सा एरिया क्लीन हो चुका है और कौन सा एरिया को क्लीन करना है। पेट के हेयर्स को भी ये बड़ी आसानी से वैक्यूम कर लेता है। ये 99% मोल्ड, पोलन, डस्ट माइट, डॉग और कैट एलर्जिन्स को सक कर सकता है। हैंड्स फ्री ऑपरेशन के लिए आप एलेक्सा को भी एनेबल कर सकते हैं। इस robot vacuum cleaner का बेस्ट पार्ट ये है कि एक बार इसने अपना जो काम है क्लीनिंग वर्क वो कंप्लीट कर दिया, उसके बाद में ये इस चार्जिंग स्टेशन के ऊपर आके डॉक करता है, अपने आप को चार्ज करना शुरू करता है। लेकिन उसके पहले जो भी डस्ट इसमें कलेक्ट हुआ है उसे यहाँ पर ट्रांसफ़र करता है। और जब ये ट्रांसफ़र प्रोसेस होता है तो काफ़ी आवाज़ आती है, क्योंकि उतना पावर चाहिए जो डस्ट है उसे सक करने के लिए इसमें। अब इसमें जो डस्ट कलेक्ट होता है, थर्टी टाइम्स का डस्ट इसमें स्टोर किया जा सकता है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये जो यूनिट है तकरीबन थर्टी डेज़ तक अपने आप ही चलता रहेगा। और थर्टी डेज़ के बाद इसमें जो डिस्पोजेबल डस्टबिन बैग है उसे आपको निकालना है और थ्रो करना है, ज़्यादा काम नहीं है। ये जो डिस्पोजेबल बैग्स हैं इनका जो प्राइसिंग है ये है वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड and sixty rupees तीन बैग्स का। और नॉर्मली ये जो बैग्स है इन्हें भरने के लिए तकरीबन सिक्सटी डेज़ लग जाते हैं। अब डिपेंड करता है कि आपके घर पर कितना कचरा मिलता है एक क्लीनिंग स्वीप में। देखिए, मार्केट में इस प्रकार के बहुत सारे रोबोट्स आ गए हैं, लेकिन उनका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज कह सकते हैं कि आपको इन रोबोट्स में जो डस्टबिन का कंपार्टमेंट है उसे क्लीन करना पड़ता है हर एक रन के बाद। लेकिन यहाँ पर वैसा करने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ महीने में एक बार ये जो बिन है इसे डिस्पोज ऑफ करना है, इतना आसान है। और बेस्ट पार्ट ये है कि ये जो रोबोट है ये छुट्टी भी नहीं लेता है। अगर आपको इस प्रोडक्ट के बारे में अधिक जानकारी चाहिए तो वो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इस iRobot Roomba i7 plus का प्राइसिंग है fifty nine thousand nine hundred rupees. जहाँ से आप ये ख़रीद सकते हैं उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और देखते रहिए।